लेफ्टिरेन जनरल मनोज पांडे देश के अगले सेना प्रमुक होंगे उनके निक्ति को आज सरकार ने हरी चंडी दे दिये लेफ्टिरेन जनरल मनोज पांडे ने सेना प्रमुक निक्त किये गए मनोज पांडे के बारे में सबसे बड़ी खासियत ये है कि आर्मी चीप बनने वाले पहले इंजीनियर है और सारे इंजीनियर्स को इस बात पर गर्व करना चाहिए लÉटेन जनरिल मरोज पांडे अब नये सेना प्रमौ का कारेबार समालेंगे क्योंकि सरकार ने उनके निक्तिकों हरी झ्हंडी दे दिए सरकार ने लेटेन जनरि मरोज पांडे को अगले सेना धच के रूप में निविक्त करने का फैसला किया है अगामी 30 अप्रैल को लेटेने जनरल मनेज पांडे को भारती सेना की कमान सौपी जाएगी मनोज पांडे देश के पहले इंजीनियर होंगे जिने सेना प्रमुक के कमान सौपी जा रही है बरत्मान सेना प्रमुक मनोज मुकुन नर्वडे इस मां के आखिर में सेवा निप्रित हो रहे हैं उनकी जगा लेंगे मनोज पांडे आईए जानते हैं कौन है लेटेन जनरल मनोज पांडे लेफटिरन जनरल मनोज पांडे दिसंबर 1982 में कोर आफ इंजीनियर्स में कमीशन दिया गया था वह स्टाप कालेज केंबरलू से असनातक है और उन्हें आर्मी वार कालेज महू और दिल्ली में नेशनल डिफेंस कालेज में हायर कमांड कोर्स में भाग लिया था लेफटिरन जनरल मनोज पांडे ने अपनी 37 साल की सेवा में ओपरेशन विजय ओपरेशन पराक्रम में सक्रीय भाग लिया था पिछले तीन महिनों में कुछ सिर्ष अधिकारियों के सेवा निवरित होने के बाद पांडे सबसे वरिस्ट बन गया है लेफटिरन जनरल राज सुकला जो सेना के प्रसिच्छण कमान थे वो भी 31 मार्च को रिटायर हो रहे हैं पूर्वी कमान का कारेबार समालने से पहले और अंडमन और निकोबार के कमांडर इंचीफ का कारेबार समाल चुके हैं तो भारत को नया सेना प्रमुक मिल गया है और उसका नाम है मनूच पांडे